अरे आप नमस्कार दोस्तों, मैं आ गया हूँ। आप लोग एक बार झूम के शेयर करिए, पहले पहले झूम के शेयर करिए और इसको पढ़िए, दो मिनट पढ़िए, उसके बाद हम आगे प्रश्न पर चलते हैं। आप एक बार झूम के शेयर करिए, पहले झूम के शेयर करिए। हाँ, सबको गुड इवनिंग, सबको नमस्कार, सबको शुभ संध्या। खुश रहिए, मस्त रहिए, पढ़ाई करिए। इसको एक बार पैसेज को पढ़िए, फिर हम प्रश्न की तरफ चलते हैं। ठीक, इस पैसेज के माध्यम से आपको कुछ प्रश्नों का जवाब देना है, इस पैसेज के माध्यम से। तो एक बार आप झूम के शेयर करो और अपनी संख्या को बढ़ाओ, फिर आपको मैं क्वेश्चन की तरफ लेकर लेकर चलता हूं। इसको एक बार पढ़ लो, ठीक, इसको आप एक बार पढ़ो। क्या कह रहा है कि संस्कृत भाषा के आदि कवि और रामायण के रचयिता महर्षि वाल्मीकि के जन्म के बारे में प्रामाणिक जानकारी उपलब्ध नहीं है। उपनिषद के विवरण के अनुसार महर्षि कश्यप और अदिति के नवम पुत्र वरुण से इनका जन्म हुआ था। एक बार ध्यान में बैठे इनके शरीर को दीमकों ने बाबी बनाकर ढक लिया। तपस्या पूरी करके जब वे दीमक की बाबी से बाहर निकले तो उन्हों तो लोग उन्हें वाल्मीकि कहने लगे। दीमक की बाबी को भी वाल्मीकि कहते हैं, दीमक की बाबी को भी वाल्मीकि कहते हैं। कहाँ चले गए सब लोग भैया? <clears throat> सब लोग कहाँ चले गए भाई? एक बार झूम के शेयर करो और जगाओ सब जो सो रहे हैं। जन्मेजय आपके साथीगण गायब हैं, पता नहीं चल पा रहा है। हाँ <clears throat> चलिए, तो हम लोग प्रश्न की तरफ चलते हैं और जवाब और सवालों का सिलसिला प्रारंभ करते हैं। बिल्कुल गुड इवनिंग वंदना जी आ गई और बिल्कुल आपका स्वागत है। आप लोग आ गए हैं, कुछ लोग दिख रहे हैं उसमें से, <clears throat> और हरीश भी आ गया, सीतापाल भी आ जुड़ चुके हैं, काजल भी जुड़ चुकी हैं, जागृति भी हैं। सबको गुड इवनिंग। हाँ बिल्कुल।
सब थक गए हैं। हाँ हाँ हरीश जी बिल्कुल लग भी रहा है कि सब थक गए एक ही दिन में, एक ही दिन में आप परास्त हो गए, हिम्मत हार गए। अरे अभी तो बहुत बड़ी लड़ाइयाँ लड़नी है आपको ना, तो अभी से हिम्मत मत हारो, ठीक है। <clears throat> हौसले बुलंद रखो और चलते हैं हम लोग जवाब और सवाल के सिलसिलों पर आगे बढ़ते हैं। तो प्रश्न है, इसको आपने पढ़ा होगा, इसी के आधार पर आपको प्रश्न का जवाब देना है। प्रश्न है पहला है, दीमक की बाबी को क्या कहते हैं? सब देखते हैं कि किसका जवाब सर्वप्रथम आता है। जिसका जवाब सर्वप्रथम आएगा उस बच्चे का नाम लिया जाएगा। <coughs> मल्लिका जी भी जुड़ चुके हैं, उनका जवाब आ गया है। सबसे पहले उन्होंने कहा कि बी, बी, और बिल्कुल हारने वालों में से नहीं हो आप लोग, बहुत साहसी हो। बस एक बार अपनी संख्या को और बढ़ा लो, सब हर जगह शेयर कर दो, जितने भी आपके ग्रुप हों, जितने भी कॉन्टेक्ट हों, उसमें सब में शेयर कर दो और इसका जवाब दो। और मैं देख पा रहा हूं कि जवाब आप लोगों का आ रहा है और सबका जवाब एक तरफ से भी आ रहा है। दीमक की बाबी को क्या कहते हैं? वाल्मीकि कहते हैं, वाल्मीकि कहते हैं, छत्ता कहते हैं या फिर घोंसला कहते हैं। आप लोगों ने जवाब तो दिया है और जन्मेजय विक्रम कह रहे हैं बी इज राइट, और मुझे और मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि सबका जवाब गलत है। बड़े अफसोस के साथ मुझे बताना पड़ रहा है कि पहले प्रश्न का सबका जवाब, देखो भाई कह क्या रहा है कि बॉबी किसे कहते हैं, वाबी किसे कहते हैं, वाल्मीकि को कहते हैं या वाल्मीकि को कहते हैं, ठीक। तो यहाँ पर हालांकि ये जवाब तो आपका सही है, इस हिसाब से आपका जवाब सही है। हालांकि यहाँ पे जो था प्रश्न में वो वाल्मीकि था यहाँ पर, लेकिन अगर यहाँ पे वाल्मीकि है तो वही उत्तर आपका सही है, कोई दिक्कत नहीं, सबका सही है फिर, ठीक। यहाँ पर अगर वाल्मीकि है तो आप सभी का जवाब सही है, यहाँ पर भी आपका वाल्मीकि होगा, सबका जवाब सही है, ठीक। अगर वहां पे वाल्मीकि दिया होता तो वाल्मीकि उत्तर सही होता, लेकिन वहां पे वाल्मीकि दिया है तो वाल्मीकि सही है, ठीक। क्लियर, सबका उत्तर सही है, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। दूसरे प्रश्न का जवाब देखते हैं कि कितने लोगों का सर्वप्रथम जवाब आता है और सही जवाब आता है। प्रश्न है, हिंदी में प्रयोग होने वाले वर्ण कितने हैं? हिंदी में प्रयोग होने वाले वर्ण कितने हैं? कमेंट करो, ताबड़तोड़ जवाब दो आप।
हिंदी में प्रयोग होने वाले वर्ण कितने हैं? सभी भाई बंधुओं का जवाब लाजवाब होना चाहिए, सही होना चाहिए। मैं ऐसी उम्मीद करता हूं आप लोगों से। <clears throat> ठीक, और देख रहा हूं कि ताबड़तोड़ जवाब आप लोगों का आ रहा है सी, और बिना कुछ कहे सुने सबका जवाब सही है। सबका जवाब, सभी बच्चों का जवाब सही है। बावन, या आपको पैसेज में नहीं मिलता इसका उत्तर, लेकिन जो पहला प्रश्न था उसका उत्तर आपको पैसेज के हिसाब से बताना था, ठीक, ना कि अपने मन से। ठीक, इसको तो आप व्याकरण के हिसाब से इसका जवाब देना था, लेकिन उसका जवाब, पहले का जवाब आपको पैसेज के हिसाब से देना था। तो पैसेज में जो लिखा था उसी के हिसाब से आपको मान्य होगा। अगर वहां वाल्मीकि की जगह वाल्मीकि होता तो वाल्मीकि होता उत्तर, पहला वाला ऑप्शन सही होता, लेकिन वाल्मीकि था तो दूसरा वाला उत्तर सही था जो आपने किया था, और सबका सही था। और ये दूसरा प्रश्न का भी जवाब सभी बच्चों का सही है, बिल्कुल। तो आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका, मेरे पिता आर्य समाज रानी मंडी के प्रधान थे और मां ने स्त्री शिक्षा के लिए आदर्श कन्या पाठशाला की स्थापना की थी। यह वाक्य कैसा वाक्य है? मेरे प्यारे दोस्तों, यह वाक्य कैसा वाक्य है? क्या ये साधारण वाक्य है, या ये मिश्र वाक्य है, या मिश्रित वाक्य है, या ये संयुक्त वाक्य है, या ये सभी है? थोड़ा संभल कर और सोचकर जवाब दीजिएगा। <clears throat> जवाब सबका सही होना चाहिए। <clears throat> जवाब आ रहा है, प्रवीण यादव का जवाब आया है बी, जन्मेजय का जवाब आया है सी, जागृति का सी। बी और सी जवाब मिला जुला आ रहा है। बी और सी में द्वंद्व चल रहा है, देखते हैं किसका पलड़ा भारी होता है और इस द्वंद्व में विजय किसकी होती है, झंडा किसका बुलंद होता है, बी का या सी का। पहले आप जवाब दे लो, सब लोग जवाब दे लो, कोई दिक्कत नहीं है। सी इज राइट आंसर जन्मेजय कह रहे हैं, कोई बात नहीं है, जो भी होगा आपके सामने आने वाला है। बहुत ही चंद समय में आपके सामने आपका रिजल्ट आने वाला है कि जवाब क्या सही होगा। तब तक आप लोग सभी बच्चे कमेंट कर दें। और मैंने देखा वंदना का आ रहा है बी, जन्मेजय करें सी इज राइट आंसर, स्वीटी का आ रहा है बी, कोई बात नहीं है। मेरे पिता और आर्य, मेरे पिता आर्य समाज कमा रानी मंडी के प्रधान थे और माँ और माँ ने स्त्री शिक्षा के लिए आदर्श कन्या पाठशाला की स्थापना की। देखो, जब दो वाक्यांश या दो वाक्य या दो उपवाक्य आपस में और तथा किंतु परंतु लेकिन अथवा इन सब शब्दों से जुड़ता है तो वह संयुक्त वाक्य कहलाता है, तो वह संयुक्त वाक्य कहलाता है। ठीक, किससे जुड़ता है? जब आपका और तथा किंतु परंतु लेकिन अथवा इन सब शब्दों से कोई वाक्य आपस में जुड़ता है तो वह आपका संयुक्त वाक्य कहलाता है। दोनों संयुक्त वाक्य की विशेषता है कि दोनों वाक्य अपने आप में स्वतंत्र होते हैं। अब कोई एक दूसरे पर आश्रित नहीं होता है। यहाँ पर कहा गया रानी मंडी के प्रधान थे। अब इस वाक्य से इतने से अब दूसरा वाक्य है कि माँ ने स्त्री शिक्षा के लिए आदर्श कन्या पाठशाला की स्थापना की। क्या ये आर्य समाज और रानी मंडी के प्रधान ना होते तो माता जी शिक्षा के लिए आदर्श कन्या पाठशाला की स्थापना ना कर पाती? बिल्कुल कर पाती। वो तो उनकी मर्जी है, वो अपने स्वतंत्र विचार से वो अपना काम कर रही हैं और ये अपना काम कर रहे हैं। दोनों वाक्य अपने आप में स्वतंत्र है। और जब दो वाक्य अपने आप में <clears throat> स्वतंत्र होगा तो और तथा किंतु इस प्रकार के शब्दों से, अव्यय शब्दों से जुड़ेगा तो वह आपका क्या कहलाएगा? वह आपका संयुक्त वाक्य कहलाएगा। क्लियर? वह आपका संयुक्त वाक्य कहलाएगा। ठीक, तो आधे लोगों का जवाब तो सही था लेकिन अधिकतर लोगों का जवाब गलत था। ठीक, अधिकतर बच्चों का जवाब गलत था। कुछ बच्चों का जवाब तो सही था लेकिन अधिकतर बच्चों का जवाब गलत था। ठीक, अधिकतर बच्चों का जवाब गलत था। ठीक, तो चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं, अगले प्रश्न पर आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। ठीक, तो आपने समझ लिया इस प्रश्न का उत्तर कि क्यों होगा, कैसे होगा, क्या होगा। ठीक, जैसा कि मैं समझ पाया कि अधिकतर बच्चे जवाब जो दिए थे वो जवाब उनका संतोषजनक नहीं था। ठीक, ये भी आपको ग्रामर के हिसाब से, व्याकरण के हिसाब से बताना था, ना कि पैसेज के हिसाब से था। ठीक है, हाँ बिल्कुल मैं जल्दी कर रहा हूँ। अगला प्रश्न है आपका, अगला प्रश्न है, ध्वनियाँ कितने प्रकार की होती हैं? ध्वनियाँ कितने प्रकार की होती हैं? आपको जवाब देना है दो चार तीन पाँच। जवाब दीजिए, दो चार तीन पाँच। <clears throat> बहुत तेज जवाब दीजिए, जितना जल्दी आप करेंगे उतना जल्दी मैं करूंगा, ये आप पर निर्भर करता है। ठीक <clears throat> बिल्कुल जवाब दीजिए। आप सभी का जवाब आ रहा है ए, दो प्रकार की। बिल्कुल ध्वनियां दो प्रकार की होती हैं। कौन कौन सी? कौन कौन सी दो प्रकार की हो? एक आपकी स्वर, एक आपकी व्यंजन। क्लियर? ये तो आपका सबका सही है, मैंने देखा एक तरफ से सबका जवाब ए आया है। ठीक, बिल्कुल। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका, मिथ्या का विलोम निम्न में से क्या है? कमेंट करिए, मिथ्या का विलोम विलोम निम्नलिखित में से क्या है? झूठ है, सत्य है, असत्य है, गलत है। बोलो, मिथ्या का विलोम क्या है? बताइए। सभी का सही होना चाहिए। कमेंट कमेंट करें। अरे यहाँ कोई देखे तो कट पिट जा रहा है, चल ही नहीं रहा, क्या मतलब है? चलिए, हाँ थोड़ी सी दिक्कत है, वो कुछ दिक्कत थी, अब ठीक चल रहा होगा। ठीक, बिल्कुल आप जवाब दीजिए। सात नंबर का जवाब आपका बी, समान का विलोम। बिल्कुल इतना आसान सा प्रश्न है, समान का विलोम असमान, बिल्कुल इसमें तो कोई समस्या ही नहीं थी। ठीक, समान का विलोम असमान। आगे चलते हैं। करुण का विलोम है, करुण शब्द का विलोम शब्द है, बताइए। सब कमेंट करें और फास्ट कमेंट करिए जिससे जल्दी हो सके। करुण शब्द का विलोम शब्द है, हाँ बिल्कुल आप कमेंट करिए। सर्वप्रथम जवाब आया है सुधाकर जी का, आठ का ए, आठ का ए। करुण का निष्ठुर, करुण का जवाब निष्ठुर। बिल्कुल सबका जवाब मैं देख रहा हूं ये आ रहा है, सभी का जवाब एक तरफ से, और सभी का जवाब सही है। करुण का जवाब, करुण का जो विलोम होगा वह आपका निष्ठुर होगा। बिल्कुल, करुण यानी करुणापूर्ण, दयावान, और निष्ठुर मतलब निर्दयी, क्रूर जिसे आप कहते हो।
करुण मतलब दयावान और निष्ठुर मतलब निर्दयी, जो क्रूर होता है। ठीक, आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका, वन का समानार्थी शब्द है। वन का समानार्थी शब्द है। कमेंट करो, बहुत तेज कमेंट करिए आप लोग। देखते हैं सर्वप्रथम किसका जवाब आता है, कमेंट करिए। वन का समानार्थी शब्द है। बिल्कुल, प्रश्न नंबर नौ का जवाब आया सुधाकर जी का सर्वप्रथम जवाब आया है ए। बिल्कुल आप लोगों का जवाब आ रहा है नौ का सी। ठीक, बिल्कुल जितने बच्चों का जवाब सी आया है, वन का समानार्थी शब्द अटवी होता है, सारंग नहीं होता है, है अटवी होता है। क्लियर। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर दस, अशिष्टता शब्द में कौन सी संज्ञा है? क्या व्यक्तिवाचक संज्ञा है, या भाववाचक संज्ञा है, या समूहवाचक संज्ञा है, या जातिवाचक संज्ञा? <coughs> कमेंट करिए, <coughs> सभी बच्चे कमेंट करें। प्रश्न नंबर दस का जवाब सीटी जी का सर्वप्रथम आया है जवाब, उन्होंने कहा है सी है। <coughs> दस नंबर का, और अधिकतर बच्चे कह रहे हैं बी है, अधिकतर बच्चे कह रहे हैं बी है, और कुछ बच्चे कह रहे हैं सी है। और जवाब भी आपका प्यारे बच्चों बी ही होगा। अशिष्टता, अशिष्टता ता प्रत्यय जब लगता है वह भाववाचक संज्ञा बनती है, भाववाचक संज्ञा है। अशिष्टता, लघुता, मानवता, दानवता, बुढ़ापा, बचपन, ये सब आपके क्या हैं, भाववाचक संज्ञा के एग्जाम्पल हैं। क्लियर। <clears throat> चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला है आपका, रचना की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद हैं? बहुत ही प्यारा प्रश्न है, पूछा गया प्रश्न है ये। रचना की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद हैं, बताना है आपको। रचना की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद हैं बताइए। और आपका जवाब आ रहा है, आसिफ अली का जवाब आया है बी, और बी यानी चार, और नीलू का जवाब आया है बी, हरीश का जवाब आया है सी। अरे भाई, रचना की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद हैं, तो आप कहें डी नहीं कह रहे हो, जो जवाब है उसको क्यों नहीं देते हो, जो लाजवाब है उसको क्यों नहीं देते हो? हाँ, डी दो हैं, एक आपका सकर्मक और दूसरा आपका अकर्मक। तो सकर्मक और दो ही तो हुआ, सकर्मक अकर्मक। रचना की दृष्टि से, प्रयोग की दृष्टि से अगर पूछा जाता तो पांच हो जाते, सामान्य क्रिया, संयुक्त क्रिया, नामधातु क्रिया, परार्थ क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया, ये पांच हो जाते तब। लेकिन हमने क्या पूछा, रचना की दृष्टि से। अगर मैं पूछ लूं कर्म की दृष्टि से तब भी आपका दो ही होगा, सकर्मक और अकर्मक। क्लियर हुआ? चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर बारह, पिरामिड बहुत बड़े और ऊंचे हैं में कितने विशेषण शब्द हैं, आपको बताने हैं। देखते हैं कि सर्वप्रथम किसका जवाब आता है और सही जवाब आता है। प्रश्न नंबर बारह का जवाब दीजिए। <clears throat> बताओ, देखते हैं। जन्मेजय जी का जवाब आया है, इन्होंने कहा है तीन, और प्रवीण का जवाब आया है बी, सुधाकर का सी, आसिफ का सी। कोई बात नहीं है, देखते हैं। पिरामिड बहुत बड़े और ऊंचे हैं, इनमें कितने विशेषण शब्द हैं? देखो भैया, बड़े और ऊंचे, इसके अलावा बताओ कि कौन सा विशेषण शब्द है। ये तो ये विशेषण नहीं, ये प्रविशेषण है, ठीक है, जिसे आप काउंट कर रहे हो। दो विशेषण हैं, एक ये एक ये आपका, ठीक है। दो विशेषण शब्द हैं। कितने विशेषण शब्द हैं? तो दो, यानी जिसका उत्तर आया है सी, उसका उत्तर सही आया है। क्लियर? हाँ बिल्कुल, जिसका जवाब सी आया है, और अधिकतर बच्चों का जवाब मैं देख रहा हूँ कि सी ही आया है। कुछ बच्चों का ऊपर जो जवाब आया था उसमें गलत आया था। तो आगे बढ़ते हैं। ठीक, मैंने बताया ना कि यही दो आपके हैं, दो विशेषण शब्द हैं। अगला है प्रश्न नंबर तेरह, निम्न में से कौन सा शब्द बहुवचन है? शक्ति, होठ, नारी, पंक्ति। बहुत ही प्यारा प्रश्न है और आपको बताया भी गया है, आप पढ़े भी हो, आप जानते भी हो, इसका जवाब किसी बच्चे का गलत नहीं होना चाहिए, सबका जवाब सही होना चाहिए। <clears throat> और जन्मेजय का जवाब आ भी गया है, इन्होंने कहा कि बी। हाँ सबका सही है, सबका सही है, कोई बात नहीं। तेरह नंबर प्रश्न का जवाब दीजिए। <clears throat> सुधाकर कह रहे हैं बी, और जागृति कह रहे हैं डी, आसिफ कह रहे हैं डी।
अधिकतर बच्चों का मैं देख रहा हूं कि जवाब आ रहा है डी और कुछ बच्चों का जवाब आ रहा है बी। देखो जिनका जवाब बी आ रहा है उन सभी का जवाब सही है। ओठ, दाम, अक्षत, समाचार, भाग्य, लोग, प्राण, दर्शन, आंसू, चाकू, ये सारे के सारे शब्द बहुवचन के शब्द हैं। शब्द जो है बहुवचन के शब्द हैं, सदा बहुवचन में ही रहते हैं। ठीक है, इसमें और कोई शब्द आपका बहुवचन का नहीं है, सारे शब्द एक वचन के हैं। <clears throat> शक्ति शक्तियाँ, नारी नारियाँ, पंक्ति पंक्तियाँ, तब बहुवचन बनता है, ये तो सब एक वचन में ही है अभी। क्लियर। अगला है प्रश्न नंबर चौदह है, निम्न में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? आपको बताना है। बताइए निम्न में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? प्रश्न नंबर चौदह का जवाब दीजिए। रोहित जी का जवाब आया है सर्वप्रथम, इन्होंने कहा डी, और इसके बाद मैं देख पा रहा हूं कि सभी बच्चों का जवाब आ रहा है डी। संजू का जवाब आया है डी, अभी का जवाब आया है डी, हरीश का जवाब आया है डी, वंदना का जवाब आया है डी, सभी बच्चों का जवाब आ रहा है डी। निम्न में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? आँख। क्या है? आँख। बिल्कुल आपका जवाब सही है और सभी बच्चों का जवाब मैं देख पा रहा हूँ, सभी बच्चों का जवाब सही है। आँख ही होगा आपका उत्तर। क्लियर, आँख ही आपका उत्तर होगा। ठीक, स्त्रीलिंग शब्द है। चाकू, कपड़ा, आम, ये सभी आपके क्या हैं? पुल्लिंग शब्द हैं। क्लियर। हाँ, चलिए तो अगले प्रश्न पर चलते हैं। प्रश्न नंबर पंद्रह पर, चौकीदार में कौन सा प्रत्यय है? बहुत ही प्यारा सा प्रश्न है और जवाब भी आपको प्यारा सा देना है, सही जवाब देना है। जितना चल रहा है उतने में बताओ, कोई दिक्कत नहीं है। पंद्रह का जवाब आ रहा है ए, मल्लिका का जवाब आया है ए, आनंद का जवाब आया है ए, सभी का जवाब एक तरफ से मैं देख पा रहा हूँ। हंसराज का जवाब आ रहा है ए, आसिफ का ए आ रहा है, दृष्टि का ए आ रहा है, सबका जवाब एक तरफ से, सभी का जवाब आ रहा है ए। ताबड़तोड़ कमेंट आ रहा है। चौकीदार में बिल्कुल दार प्रत्यय ही है, सबका जवाब सही एक तरफ से। बहुत आसान सा प्रश्न था, हालांकि आसान से प्रश्न पर अधिकतर लोग गलतियां कर जाते हैं, आपने नहीं किया, आप लोगों ने बहुत अच्छा कार्य किया कि आपने गलतियां नहीं की। <clears throat> चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है आज का, उपसर्ग एवं प्रत्यय दोनों के योग से बना शब्द है, यानी किस शब्द में उपसर्ग और प्रत्यय दोनों लगा हुआ है, आपको बताना है। किस शब्द में उपसर्ग और प्रत्यय दोनों का प्रयोग हुआ है, ये आपको बतलाना है। कमेंट करिए कौन सा ऐसा शब्द है वह। <clears throat> कमेंट करिए। और मैं देख पा रहा हूं कि 16 का सी कमेंट आ रहा है, 16 का सी, मल्लिका का सर्वप्रथम कमेंट आया था। इसके बाद मैं देख रहा हूँ सबका, हरीश का भी आया है, नीलू का आया है, सरिका, सृष्टि, जन्मेजय, वंदना, जागृति, शिखा, सुधाकर, आनंद, स्वीटी, सबका जवाब मैं देख रहा हूँ कि एक तरफ से सी आ रहा है। और कहाँ है, ये है ऑप्शन आपका सी, पराधीनता। बिल्कुल इसमें पर आपका उपसर्ग है और ता आपका प्रत्यय है, ठीक। जब पराधीन, पराधीन शब्द निकालोगे तो ता प्रत्यय बचेगा, और जब मूल शब्द आगे आप यानी प्रत्यय उपसर्ग निकालोगे पर, तो आधीन, आधीन आपका मूल शब्द बनेगा या अधीनता आपका मूल शब्द बनेगा। तो अब जब दोनों निकालोगे तो आधीन आपका मूल शब्द बनेगा, पर आपका उपसर्ग निकलेगा और ता आपका प्रत्यय निकलेगा। क्लियर? चलिए, तो एक ऐसा शब्द था जिसमें प्रत्यय और उपसर्ग साथ साथ लगे हुए थे। शास्त्रार्थ का संधि विच्छेद है, क्या है आपको बताना है। शास्त्रार्थ शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा ये आपको बताना है। क्या शस्त्र प्लस अर्थ होगा, या शास्त्र प्लस अर्थ होगा, या स प्लस स्त्रार्थ होगा, या स प्लस स्त्रार्थ होगा। कमेंट करिए, कमेंट करिए। बिल्कुल मैं देख पा रहा हूं कि आपका जवाब आ रहा है 17 का बी, और एक तरफ से सभी बच्चों का बी आया है, और बिल्कुल, और सभी बच्चों का जवाब सही है, सभी का जवाब सही है बिल्कुल। शास्त्र प्लस अर्थ, शास्त्रार्थ, शास्त्र प्लस अर्थ, शस्त्र नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे बड़ा सा है, सा पे आ की मात्रा, तो यहाँ छोटा तो होगा नहीं, क्योंकि यहाँ पे कोई परिवर्तन नहीं होता। परिवर्तन वहाँ होता है जहाँ से शब्द टूटता है, वहाँ पे परिवर्तन, यहाँ यहाँ परिवर्तन होता है, यानी यहाँ पर परिवर्तन होगा, यही आपका दो भागों में बटेगा। तो शास्त्र प्लस अर्थ, आ प्लस आ, यहाँ पर आपको आ मिला है और यहाँ पर भी आपको आ मिला है, और जब ये दोनों आपस में मिलेगा तो आपका क्या बनेगा, बड़ा, जो कि आपका यहाँ पर लगा हुआ है त्रा में। क्लियर? इसमें दीर्घ संधि भी है, जानते रहिए। सबका वैसे जवाब तो सही है, बेहतर था। अगला है महोत्सव का संधि विच्छेद है। महोत्सव शब्द का संधि विच्छेद है, <clears throat> बताइएगा। क्या महो प्लस उत्सव, या महा प्लस उत्सव, या महा प्लस उत्सव, या मह प्लस उत्सव? कमेंट करिए। सबका प्रश्न का जवाब सही होना चाहिए, सबका इस प्रश्न का जवाब सही होना चाहिए।
और मैं देख पा रहा हूं कि आपका जवाब आ रहा है अठारह का बी, सभी बच्चों का जवाब एक तरफ से सभी का जवाब। अच्छा, कुछ बच्चे तो देखी देखा जवाब देने लगते हैं, जो अगर वो कर रहे हैं भी तो हम भी कर दे, भी बहुसंख्यक भी है तो बी यही करें ना। इस प्रकार से अपने मन से जवाब देने का प्रयास किया करिए, आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा। महोत्सव इस शब्द में आपकी गुण संधि है और यहाँ पर आपको गुण संधि आ प्लस उ से मिलकर बनता है। आ प्लस उ से मिलकर क्या बनता है, ओ। ठीक, तो यहाँ पर देखो आपको बड़ा मिला है तो बड़ा कर दीजिए और उ मिला है तो महा यानी महा प्लस उत्सव, और बड़ा छोटा उ, बड़ा और छोटा उ जब आपस में मिलेगा वो क्या बनेगा, वो बनेगा आपका ओ, वही आपका बन गया ओ, महोत्सव। दूसरा ऑप्शन आप सभी का सही है, सभी बच्चों का जवाब सही है, बिल्कुल आपका जवाब लाजवाब है। अगला है आपका आम खाया जाता है, इस वाक्य में कौन सा वाच्य है? बहुत ही प्यारा सा प्रश्न, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसका जवाब आप देंगे। आम खाया जाता है, इस वाक्य में कौन सा वाच्य है? क्या कर्मवाच्य है, क्या कर्तृवाच्य है, क्या भाववाच्य है, क्या इनमें से कोई नहीं है? अगर आपको लगे कि इनमें से कोई नहीं है, आप कोई नहीं मार सकते हो। अगर लगे भाववाच्य है, भाववाच्य बताओ, कर्तृवाच्य लगे कर्तृवाच्य बताओ, कर्मवाच्य लगे, जो लगे आपको सही वही आप बताओ। उन्नीस का सुधाकर कह रहे हैं ए, बिल्कुल। सारिका कह रही हैं ए, प्रियंका कह रही हैं बी। मैं देख रहा हूँ कुछ बच्चे कह रहे हैं बी, आसिफ कह रहे हैं ए। चलिए देखो, जितने बच्चों ने कहा है कि आम खाया जाता है, इस वाक्य में कर्मवाच्य है, उन सभी के सभी बच्चों का जवाब क्या है, सही है। उन सभी के सभी बच्चों का जवाब सही है। इसके इतर कोई भी ऑप्शन आपने चुना है तो वह जवाब गलत है। देखो इसमें कर्म प्रधान है, किस चीज को खाया जा रहा है, क्रिया का प्रभाव किस पे पड़ रहा है, कर्म। आम करता नहीं है, आम आपको नहीं खाता, आप आम को खाते हैं, आप है ही नहीं है उस वाक्य में। और सीधा कर्म से वाक्य शुरू हुआ है, और जब वाक्य कर्म से शुरू होगा तो कर्मवाच्य होगा। क्लियर? कर्ता नहीं होगी तो वाक्य कर्म से शुरू होगा तो कर्मवाच्य होगा, क्योंकि कर्तृवाच्य में कर्ता का होना अनिवार्य है। यहाँ पर तो कर्ता गायब है, कर्म से शुरू हुआ तो वाक्य भी आपका कर्मवाच्य, जो क्रिया का प्रभाव पड़ेगा वह आपका कर्म पर ही पड़ेगा। अब हम लोग चलते हैं आज के आखिरी सवाल पर। आइए देखते हैं कि आज का आखिरी प्रश्न क्या है। प्रश्न है, अग्निकुंड में प्रयुक्त समास है। अग्निकुंड में प्रयुक्त समास है, और आप सबका जवाब सही होना चाहिए।
आप सबका जवाब सही होना चाहिए, सब कोई जवाब दें इस प्रश्न का। अग्निकुंड में कौन सा समास है? जन्मेजय कह रहे हैं बी ऑप्शन। सभी कमेंट करें, सभी जवाब दें, बिल्कुल सब। हाँ, जवाब आप सभी का आ रहा है। सुधाकर कह रहे हैं डी ऑप्शन। अच्छा, तो बी और डी दोनों में द्वंद्व चल रहा है, ठीक। <clears throat> तो देखो अग्निकुंड में, अग्निकुंड में संबंध तत्पुरुष समास है, इसका समास विग्रह होगा अग्नि का कुंड। तो का के की रा रे री ना ने नी, ये सब विभक्तियां जहां पर मिलती है वहां पर आपका तत्पुरुष समास होता है, और अगर का के की मिल रही संबंध तत्पुरुष समास है। क्लियर? चलिए आज का आखिरी सवाल था, आप लोग मेरे साथ बने रहे, जुड़े रहे, इसके लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। तो मुझे दीजिए इजाज़त, मैं चलता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।